बहुत समय पहले की बात है कि एक गाउ में एक मुर्तिकार मुर्ती बनाने वाला रहता था वह ऐसी मुर्तिया बनाता था जिन्हें देख कर हर किसी को मुर्तियों के जीवित होने का भरम हो जाता था आसपास के सभी गाव में उसकी परसिधी थी लोग उसकी मुर्तिकला के कायल थे इसलिए उस मुर्तिकार को अपनी कला पर बरा घमंड था जीवन के सफर में एक वक्त ऐसा भी आया जब उसे लगने लगा कि अब उसकी मृत्यू होने वाली है वह ज्यादा समय तक जीवित नहीं रह पाएगा उसे जब लगा कि जल्दी ही उसकी मृत्यू होने वाली है तो वह परेशानी में पर गया यमदुतों को भ्रामित करने के लिए उसने एक योजना बनाई उसने हूबहू अपने जैसी दस मूर्तिया बनाई और खुद उन मूर्तियों के बीच जाकर बैठ गया यमदुत जब उसे लेने आए तो एक जैसी 11 आकरितियों को देखकर दंग रह गये वे पहचान नहीं कर पा रहे थे कि उन मूर्तियों में से असली मनुश्य कौन है वे सोचने लगे अब क्या किया जाए अगर मूर्तिकार के प्रान नहीं ले सके तो स्रिष्टी का नियम तूट जाएगा और सत्य परखने के लिए मूर्तियों को तोरा गया तो कला का अपमान हो जाएगा अचानक एक यम्दुत को मानो सोभाव के सबसे बरे दुरगुन अहंकार को परखने का बिचार आया उसने मूर्तियों को देखते हुए कहा कितनी सुंदर मूर्तिया बनी है लेकिन मूर्तियों में एक तुरूटी है कास मूर्ति बनाने वाला मेरे शामने होता तो मैं उसे बता पाता कि मूर्ति बनाने में क्या गलती हुई है यह सुनकर मूर्तिकार का अहंकार जाग उठा उसने सोचा मैंने अपना पूरा जिवन मूर्थिया बनाने में समर्पित कर दिया भाला मेरी मूर्थियों में क्या गलती हो सकती है वह बोल उठा कैसी तुटी जट से यमदूत ने उसे पकर लिया और कहा बस यही गलती कर गए तुम अपने अहंकार में की बेजान मुर्तिया बोला नहीं करते। इतिहास गवा है अहंकार ने हमेशा इनसान को परेशानी और दुख के सिवा कुछ नहीं दिया है।